हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं bharti jaiswal. मुझे मैथ बनाना अच्छा लगता है, इसलिए मैं कोई भी क्वेश्चन उठा लेती हूं कहीं से भी और सॉल्व करके आपको शेयर कर देती हूं। आप भी चलते फिरते वीडियो देख लेना, हो सकता है आपका कोई डाउट या कोई पॉइंट थोड़ा क्लियर हो जाए। आप चैनल को सब्सक्राइब करो या ना करो, लाइक करो या ना करो, नो प्रॉब्लम, बट आप एक बार देखकर ये बता देना कि मैंने जो समझाया वो सही से समझ में आया क्या। That's enough for me, thank you. चलिए करते हैं question solve. The length and breadth of a rectangular field are 400 meter and 250 meter respectively. Find the area of the field. मतलब एक रेक्टेंगुलर फील्ड आपको दे रखा है जिसका लेंथ 400 मीटर है और ब्रेथ 250 मीटर है। तो सिंपल आपको एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है ना। तो ये तो आप सिंपल फार्मूला से ही कर लेंगे। एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपका होता है length into breadth, length into breadth. तो हम क्या कर देंगे, लेंथ के जगह पे 400 मीटर डाल देंगे और ब्रेथ हमारा 250 मीटर है, ठीक है। अच्छा, आप देखिए इसकी भी यूनिट जो है मीटर है और इसका भी यूनिट मीटर है। तो एरिया का जो हमारा आंसर आता है वो मीटर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि हमने 2 मीटर को मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। अब इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, 25 फोर जा आपका 100 हो जाएगा और 1 2 3 0 आप डाल देंगे इस पर बस, और मीटर स्क्वायर कर देना है। ये आपका आंसर है। एरिया का यूनिट जो भी होता है वो स्क्वायर बन जाता है। पेरीमीटर का यूनिट सेम टू सेम रहता है। आगे करेंगे हम लोग दूसरा क्वेश्चन जिसमें मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। Thank you.